परिचाय प्रतीक, तुम जानते हो कि आज हमारे गणित के शिक्षक ने हमें संबंधों और फलनों के बारे में सिखाया संबंध? किन्तु ये एक अंग्रेजी का विशे है हाँ, गणित में शब्द संबंध यानि रिलेशन की संकल्पना को अंग्रेजी भाशा में शब्द संबंध के अर्च से तैयार किया गया है ओ, ये दिल्चस्प है और संबंध शब्दानुसार दो वस्तुएं अथ्वा परिमान परस पर संबंधित होते हैं यदि दो वस्तुओं अथ्वा परिमानों के बीच कोई पहचान युक्त संबंध या लिंक हो मुझे ये पता है, मुझे इसके बारे में और बताओ ठीक है, मेरे साथ हाओ, मैं तुम्हें बताती हूँ उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे संबंधों के विभिन प्रकारों को परिभाशित करना फलनों के प्रकार की व्याख्या करना फलनों का संयोजन और विर्द क्रमडिये फलन को जानना और दुई आधारी संक्रियाओं की व्याख्या करना. संबंधों के प्रकार एक हमें ग्याद है कि किसी समुच्चे ए में एक संबंध एक रौस एका एक उप समुच्चे होता है. संबंधों के विभिन प्रकार निम्न लिखित हैं. रिक्त संबंध यानि Empty Relation सार्वत्रिक संबंध यानि Universal Relation स्वातुल्य संबंध यानि Reflexive Relation संमित संबंध यानि Symmetric Relation संक्रमक संबंध यानि Transitive Relation सथा तुल्यता संबंध यानि Equivalence Relation आईए A के करके इन पर नजटालते हैं. रिक्त संबंध समुच ए में संबंध आर एक रिक्त संबंध कहलाता है. यदि A का कोई भी अव्यव, A के किसी भी अव्यव से संबंध नहीं है. हर्था संबंध आर रिक्त समुच के बराबर है. जो की A Operations A का फास्वंध है. सार्वतरिक संबंध समुच A में संबंध R एक सार्रिक संबंध कहलाता है. यदि A के प्रतियक अव्यव A के सभी अव्यवों से संबंधित है. हर्था र बराबर A क्रोस A संबंधों के प्रकार दो स्वातुल्य संबंध समुच्छे ए पर संबंध आर एक स्वातुल्य संबंध कहलाता है यदि ए के अंतरगत सभी एक्स के लिए एक्स एक्स आर के अंतरगत है अर्थात आर समुच्छे ए पर स्वातुल्य है यदि A के अंतरगत सभी X के लिए संबंद R के अंतरगत XX से संबंदित है सम्मिश संबंद समुचे A पर परिभाशिस संबंद R एक स्वातिल्य संबंद कहलाता है यदि XY R के अंतरगत है ये इंगित करता है कि YX R के अंतरगत है संक्रामक संबंद समुच्च आ पर परिभाशित संबंध R को संक्रामक संबंध कहा जाता है यदि A1, A2, R के अंतर गत हैं एवं A2, A3, R के अंतर गत हैं इसका तादपर ये है कि A के अंतर गत सभी A1, A2, A3 के लिए A1, A3, R के अंतर गत हैं तुल्लिता संबं समच ए पर परिभाशिस संबंध आर एक तुल्यता संबंध कहलाता है यदि ये स्वातुल्य सम्मित तथा संक्रामक है उधारण सिद्ध कीजिये कि निम्न संबंध स्वातुल्य समित तथा संक्रामक है समच एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे में संबंध आर इस प्रकार परिभाशित है कि आर बराबर एबी इस तरह है कि बी बराबर एजमा एक है फल माना कि ए बराबर एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे है एक संबंध आर को समुझ ए पर निम्न प्रकार परिभाशित किया जाता है आर बराबर ए, बी इस तरह है कि बी बराबर एजमा एक अदैव आर बराबर एक, दो, तीन, तीन, चार, चार, पाँच, पाँच, है हम निम्न ग्याद कर सकते हैं ए, ए, आर के अंतर गत नहीं है जहां कैपिटल ए, ए से सम्द्दित है उधारन के लिए एक, एक, दो, दो, तीन, तीन, चार, चार, पाँच, पाँच, शे, शे, आर के अंतरगत नहीं है अदैव आर स्वातुल्ले नहीं है ये देखा जा सकता है कि एक, दो, आर के अंतरगत है लेकिन दो, एक, आर के अंतरगत नहीं है अदैव आर सम्मित नहीं है लेकिन एक सीन आर के अंतरगत नहीं है अतैव आर संक्रामक नहीं है इस प्रकार आर ना ही स्वातुल्य है ना ही सम्मिध है और ना ही संक्रामक है फलनों के प्रकार एक फलन द्वारा दिखाई गई प्रकृती के अनुसार इससे विभिन प्रकार से वर्गी क्रित किया जा सकता है एक एक एकी अत्वा एक एक दो आच्छादक अत्वा आच्छादी एक एक एकी फलन एक फलन एक एकी फलन कहलाता है यदि फलन के प्रांद के प्रतिक अव्यव फलन के परिसर में अपने और अद्वितिय अव्यव हूं समुच्च ए से समुच्च बी का एक फलन एक एक एकी फलन कहलाता है यदि समुच्च ए के दो या दो से अधिक अव्यव समच्च B में प्रति बिम्बित किसी अव्यवों के समान ना हूँ अध्वा समान आउटपुट देने वाले फलन के मात्यम से दो या अधिक अव्यव संसाधित ना हूँ आच्छादक फलन एक फलन को आच्छादक कहा जाता है यदि इसके प्रांट के दो या दो से अधिक अव्यव इसकी परिसीमा के अव्यवों के समान हो अध्वा समच्च A से समच्च B के फलन को आच्छादक कहा जाता है यदि समच्च A में दो या दो से अधिक अव्यव फलन के मात्यम से समच्च B में संसाधित होते हैं एवं समान आउटपुट अथवा समान अवियव देते हैं। एक फलन F X से Y तक एक कैकी और आच्छादित दोनों होता है। तब इसे एक कैकी या आच्छादक या आच्छादी कहा जाता है। उधारण फलन के एक एक कैकी और आच्छादी कुणों की जांच कीजिए। F of X बराबर X वर्क दोरा दिया गया फलन F N से N तक फलन है। फल F of X बराबर X वर्क दोरा दिया गया फलन F N से N तक फलन है। ये देखा गया है कि x, y, n के अंतरगत है। इसके लिए f of x बराबर f of y जिसका दाद पर है कि x वर्ग बराबर y वर्ग के जिसका दाद पर है कि x बराबर y है। अदेव फलन f एक कहकी है। अब दो n के अंतरगत है किंदू x, n के अंतरगत नहीं है। f of x बराबर x वर्ग बराबर 2 अदेव f आच्छादी नहीं है। इस प्रकार फलन f एक कहकी है किंदू आच्छादिक है। फलनों का संयोजन, दो फलनों का समिश्रण, दो दिये गए फलनों को जोड़ कर, घटा कर, गुणा कर, अथवा भाग दे कर किया जा सकता है। दो फलनों के समिश्रण का एक और तरीका है, जिसे दो फलनों का संयोजन कहते हैं। चब्द फलनों का संयोजन, अथवा संयोजन फलन, इस तरीके से फलनों के संयोजन को संदर्भित करता है, जहां एक फलन का आउटपुट दूसरे फलन का इंपुट होता है। मान लिजिए कि F A से B तक फलन G B से C तक कोई दो फलन है तब F और G के स्नयोजन को G of F के द्वारा निरूपित किया जाता है सथाए से प्रतेक X A के अंतरगत है के लिए G of F of X बराबर G of F X के द्वारा दिये गए फलन G of F A से C तक के लिए रूप में परिभाशित किया जाता है उधारान मान लिजिए F G एवं H R से R तक के फलन है तब सिद्ध कीजिए कि F जमाँ G of H बराबर F of H जमाँ G of H फल सिद्ध करना है कि F जमाँ G of H बराबर F of H जमाँ G of H समझ लिजिए कि F जमाँ G of H बराबर F जमाँ G of H हल करने पर F जमाँ G of H बराबर F of H जमाँ G of H इति सिद्धम व्यूत करम्णिये फलन एक फलन F X से Y तक व्यूत करम्णिये कहलाता है यदि एक फलन G Y से X तक का अस्तित्व इस तरह है कि G of बराबर I X सथा F o G बराबर I Y है फलन G फलन F का प्रतिलों कहते हैं सथाई से निम्न अनुसार निरूपित किया जाता है इस प्रकार यदि F व्यूत करम्णिये है तब F अनिवारता एक एकी तथा आच्छा तक होता है विलूमता यदि F एक एकी तथा आच्छा तक है तब F अनिवारता होता है प्रमय यदि फलन F X से Y तक फलन G Y से Z तक तथा फलन H Z से S तक फलन है तब HO G F पराबर H G F है माना की फलन F X से Y तक तथा फलन G Y से Z तक दो व्यूत करम्णिये फलन है तब G of F P G of F व्यूत करम्ण बराबर F व्यूत करम्ण आफ G व्यूत करम्णिये है उधारन F of X बराबर 4X जमा 3 द्वारा दिये फलन F R से Y तक पर व्यूत करम्णिये है फल F of X बराबर 4X जमा 3 द्वारा दिये गए फलन F R से R तक है एक कहकी माना की F of X बराबर F of Y इसका ताद पर है की 4X जमा 3 बराबर 4Y जमा 3 इसका ताद पर है की 4X बराबर 4Y इसका ताद पर है की X बराबर Y अदेव F निमन पर एक एकी है Y अंतर गत R के लिए मान लीजिए Y बराबर 4X जमा 3 है इसका ताद पर है की X बराबर Y घटा 3 बटे 4 R के अंतर गत है अदेव कोई Y आर के अंतर गत है इसके लिए X बराबर Y घटा 3 बटे 4 आर्किन तरगत है इसका स्थित्व इस तरह है कि F of X बराबर F of Y घटा 3 बटे 4 बराबर 4Y घटा 3 बटे 4 जमातीन बराबर Y अटेव F आच्छा तक है इस प्रकार F एक एक की सथा आच्छा तक है एवं इसलिए F के व्यूत करम का स्थित्व है एक दूई आधारी संक्रिया दिये गए प्रकार की दो वस्तूओं के संयोचन के लिए उसी प्रकार की एक वस्तू को प्राप्त करने का एक नियम है हम पहले ही प्रात्मेक स्कूल में दूई आधारी संक्रिया को जान चुके हैं जिन वस्तूओं का हम उप्योग कर रहे थे वे संख्याएं थी सथा दूई आधारी संक्रियाएं जिनकी हमने जाच की वे योग, गुणा, अंदर सथा भाग थी इस पार्ट में दूई आधारी संक्रियाओं को संक्याओं पर ही लागू करने की आविशक्ता नहीं है परिभाशा किसी समच ए में एक दूई आधारी संक्रियाओं इस्थार एक फलन इस्थार एक रौस ए से ए तक है हम इस्थार ए बी को ए स्थार बी द्वारा निरूपित करते हैं क्या आप चांते हैं इस प्रामान में प्त्यक वस्तू संबंद एवं फलनों के तत्य के आसपास खुमती है गणित की हर अवधारणा संबंद एवं फलन के सिधान से निकली है फलन की संकल्पना आर्ट डिसकर्स सन 1596-1650 इस्वी से प्रारणभ होकर एक लंबे अंतराल में विक्सित होई है आर्ट डिसकर्स जिन्होंने सन 1637 इस्वी में अपनी पांडुलिपी जियोमेट्री इसमें शब्द फलन का प्रयोग जैमिती ये वक्रों जैसे अती परवलाई यानी हाइपरबूला परवलाई यानी पहरबूला तथा दीर्ग वृत्य यानी एलिप्स का अध्यान करते समय एक चर्राशी एक्स के धन पूरांक घात एक्स घात एन के रूप में किया था सारांश आईए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संग्षेप में दोराएं एक्स में संबंद आर रिक्त संबंद होता है जो संबंद आर बराबर रिक्त समुचे के द्वारा दिया जाता है जो की एक्स क्रॉस एक्स का उप समुचे है एक्स में संबंद आर बराबर एक्स क्रॉस एक्स द्वारा दिया गया संबंद आर सार्वत्रिक संबंद होता है X में स्वाटुल्य संबंद Rx के अंतरगत प्रतेक A के लिए R के अंतरगत A A वाला संबंद होता है X में संमित संबंद R ایک ऐसा संबंद है जो R के अंतरगत A B को संतुष्ठि करता है इसका तात पर है कि B A R के अंतरगत है X में संक्रामक संबंद R एक ऐसा संबंद है जो R के अंतरगत AB तथा R के अंतरगत BC को संतुष्ट करता है इसका ताथ पर है कि AC R के अंतरगत है X में तुलिता संबंद R एक ऐसा संबंद है जो सा तुलित संमित तथा संक्रामक है X में तुलिता संबंद R के लिए तुलिता वर्क A में A, X के इंतरकत होता है, जो X का उपसमुच्च है, तथा जिसमें A से संबंदित सभी अव्यव B संबलित होते हैं एक फलन F, X से Y तक एक एक की अत्वा एक एक फलन होता है, यदि F of X1 बराबर F of X2 है, जिसका दाद पर है कि X के अंतरकत प्रतेक X1, X2 के लिए X1 बराबर X2 है एक फलन F, X से Y तक आच्छादक या आच्छादी फलन होता है, यदि Y का प्रतेक अव्यव, X के कुछ अव्यवों का प्रतिबिम्ब होता है, अर्थात Y के अंतरकत Y, X के अंतरकत X, इनका सित्व इस प्रकार है कि F of X2 बराबर Y एक फलन F, X से Y तक एक एक की तथा आच्छादक अत्वा एक एक की आच्छादी फलन है, यदि F, एक एक की तथा आच्छादक दोनों है फलन F, A से B तक तथा G, B से C तक का संयोचन एक अंतरकत प्रतिग X के लिए G of X बराबर G of F of X दोरा दिया गया फलन G of A से C तक है एक फलन F, X से Y तक व्योद क्रम निये होता है, यदि और केवल यदि F, एक एक की तथा आच्छादी है दिया गया परिमे समुच्छे X, फलन F, X से X तक एक की सदन उसार आच्छादी होता है यदि और केवल यदि F, आच्छादी सदन उसार A कैकी है ये किसी परिमे समुच्छे का अभी लाक्षिक गुण धर्म यानि करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है ये आपरिमे समुच्छे के लिए सत्ते नहीं है समुच्छे A में एक दूई आधारी संक्रिया स्टार A क्रोस A से A तक एक फलन स्टार है